आठ जनवरी को होने वाली हर्ताल को लेकर रोडवेज करमचारी यूनियन हर्ताल को सफल बनाने के लिए सबी डीपो में जाकर करमचारियों के साथ गेट मिटिंग करके विरोध दर्ज करा रही है साथ ही हर्ताल के दिन रोडवेज का चक्का जाम करने का आवान कर रही है कमेटी के अध्यक्ष बिरंदर सिंग धड़कन ने का कि सरकार की जन विरुदिनीतियों के खिलाफ करमचारी हड़ताल में बढ़ चड़कर हिस्सा लेंगे आड़ सिनूरी 2020 को केंदरी ट्रेड रिम्नों के आवान पर होने वाली आम हड़ताल हर्याना परदेश के अंदर हर्याना रोड़वेज का पूंग रूप से चक्का जाम रहेगा रोड़वेज तालमेल कमेटी के परदेश वापी प्रोग्राम के तहित आपके समक्स गेट मिटिंग अभी चल रही है वरतमान के अंदर के अंदर और राज्य सरकार की करमचारी जनविरोधी आम जनता के खिलाब जो नीतियां हैं उनको लेकर के इस राज्य वापी हरताल के अंदर हर्याना परदेश का करमचारी चयो प्रयून विभाग का है दूसरे विभाग है पूर्ण रूप से हम उसमें आउति डालेंगे जहां तक राज्य की सरकार का प्रसन है अर्याना परदेश की सरकार जनता से जुड़े विए इस विभाग को किलोमेटर स्कीम के मादम से दनाडे और पुंजिपती आदमियों को लाप पुचाने के लिए निगम बनाने पर तुली होई है सरकार की विजलेंस विरो द्वारा इदी किलोमेटर स्कीम लागो हो जाती तो परदेश की राज्यों को हजारो क्रोन रुपए का आर्थी रूप से नुक्सान होता राज्यों को नुक्सान पुचाने का किशी को भी इदिकार नहीं है हमारी राज्यों सरकार से रोडबेश तालमेल कमेटे की रोडबेश के करमचारी की परबल अविलम मांग है कि वो किलोमेटर स्कीम को सिरे से रद करते हुए परविन विभाग में परतेक वरस दोजार सरकारी गाडियां जोड़ते हुए इसकी संक्या 14,000 तक बढ़ाए और जो उस समय के विभाग के उचे दिकारी है या राजनी देश तरफ परातिम आदमी है या बोली दाता है जिनोंने किलोमेटर स्कीम के गपले को अंजाम दिया था कड़ा संग्यान लिया जाए